नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश एक नवंबर मंगलवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान शिक्षा विभाग में एक बार फिर चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी से लेकर प्राचार्यों तक के तबादले बड़े स्तर पर किए गए हैं। विभाग में कार्यरत हर संवर्ग को कार्मिकों के तबादले किए गए हैं, लेकिन तृतीय श्रेणी अध्यापकों के तबादलों से सरकार ने परहेज किया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक, सभी मंडल संयुक्त निदेशकों तथा जिला शिक्षा अधिकारियों द्वारा जारी सूचियां अट्ठाईस अक्टूबर की तिथियों में जारी की गई हैं, लेकिन ये सूचियां चार दिन बाद सार्वजनिक रूप से सामने आई हैं। इनमें 2810 प्राचार्यों, उप प्राचार्यों, व्याख्याताओं, वरिष्ठ अध्यापकों, शारीरिक शिक्षकों, प्रयोगशाला सहायकों, पुस्तकालय अध्यक्षों तथा मंत्रालयिक संवर्गों के तबादले किए गए हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशक द्वारा तीन सौ उनहत्तर शिक्षकों तथा मंत्रालय कर्मचारियों के अंतरमंडल तबादलों की सूची जारी की गई है। राजस्थान में पंचायतों में चुनावी दंगल शुरू हो गया है। पंच से लेकर सरपंच बनने वालों ने इसके लिए दौड़ शुरू कर दी है। हाल ही में राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से 31 जुलाई 2022 तक विभिन्न कारणों से रिक्त हुए पदों पर उपचुनाव के लिए कार्यक्रम की घोषणा की गई है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी और सचिव चित्रा गुप्ता ने बताया कि राज्य में कुल 14 पंचायत समिति सदस्य, 35 सरपंच और चार सौ पैंसठ पंच सहित एक उप प्रधान व सैंतालीस उप सरपंचों के पद रिक्त हैं। गुजरात के मोरबी में रविवार को पुल हादसे के बाद राजस्थान सरकार भी अलर्ट मोड पर आ गई है। इस बात का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गुजरात में हुई घटना के फौरन बाद राजस्थान प्रदेश के सार्वजनिक निर्माण विभाग से जुड़े एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव का अनुमोदन कर दिया। गौरतलब है कि प्रदेश में पुलों के निर्माण और रखरखाव सहित कई अन्य प्रोजेक्ट्स का जिम्मा सार्वजनिक निर्माण विभाग यानी पीडब्ल्यूडी की देखरेख में ही होता है। मुख्यमंत्री द्वारा अनुमोदित प्रस्ताव के अनुसार सार्वजनिक निर्माण विभाग को कार्यों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने और गुणवत्ता नियंत्रण प्रणाली को सुदृढ़ करने की दिशा में फोकस करने को कहा गया है। राजस्थान के उप डाकघर अब अलग ही अंदाज में दिखाई देंगे। डाकघरों में अब पुराना कबाड़ नहीं दिखाई देगा और ना ही गंदगी होगी। इसके साथ ही कुछ चुनिंदा डाकघरों की दीवारों पर स्वच्छता संबंधी जानकारियां आमजन को दी जाएंगी। वहीं दीवारों पर स्थानीय कला भी प्रदर्शित की जाएगी। भारतीय डाक विभाग के राजस्थान परिमंडल की ओर से ये बड़ा कदम उठाया गया है। राजस्थान परिमंडल डाक सेवाओं की निदेशक मुख्यालय अनुब्रता दास ने बताया कि उन्होंने कुल बारह सौ अड़सठ उप डाकघरों में सफाई करवाई। सफाई के दौरान पुराने रिकॉर्ड, पुराना फर्नीचर, स्क्रैप इत्यादि को छांट कर बेचा गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मानगढ़ संबोधन में जहां उन्होंने अपने धुर राजनीतिक विरोधी राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की जमकर तारीफ की और उन्हें मोस्ट सीनियर मुख्यमंत्री बताया। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि पीएम को विदेशों में सम्मान इसलिए मिलता है क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं। वो महात्मा गांधी का देश है जहां लोकतंत्र की जड़ें मजबूत और गहरी हैं। सत्तर साल के बाद भी जहां लोकतंत्र जिंदा है। बाड़मेर में बन रही रिफाइनरी का पांच फीसदी काम पूरा हो चुका है। इस पर अब तक बाईस हजार चालीस करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं और तिरसठ हजार तीन सौ अठारह करोड़ रुपए के कार्यादेश जारी हो चुके हैं। एचपीसीएल राजस्थान रिफाइनरी का एक हजार मीट्रिक टन वजनी सबसे भारी और महत्वपूर्ण एकल उपकरण स्थापित कर दिया गया है। वहीं रिफाइनरी की लगभग सभी परियोजना फैसिलिटेशन गतिविधियों में तेजी लाते हुए कार्य में तेजी आई है।
शेखावाटी में सीकर और चूरू व नागौर जिले में कृषि अर्थव्यवस्था का आधार प्याज की खेती इस रिकॉर्ड एरिया में होगी। वजह इस बार प्याज की खेती से नए किसान भी जुड़ेंगे, जिसके चलते प्याज का बुआई क्षेत्र पिछले साल की तुलना में सात से आठ हजार हेक्टेयर ज्यादा रहने के आसार हैं। कृषि विभाग की माने तो प्याज उत्पादक क्षेत्र में किसान अपने खेतों में प्याज की पौध लगाने में जुटे हुए हैं। किसानों के मुताबिक शेखावाटी में इस बार सात से आठ हजार हेक्टेयर तक रकबा बढ़ जाएगा। सिरोही के आबू रोड के आदिवासी बाहुल्य ग्रामीण क्षेत्रों में पिछले लंबे समय से कम वजन के सिलेंडर्स का वितरण किया जा रहा है, जिसको लेकर ग्रामीणों में आक्रोश है। वहीं इसकी शिकायत मिलने पर कलेक्टर डॉक्टर भंवरलाल ने रसद अधिकारी को जांच करने के आदेश दिए हैं। Sirohi Abu road check post से लगते बाबा पंचायत क्षेत्र में Indian gas service Abu road की ओर से तीन से पाँच किलो वजन कम वाले सिलेंडर दिए जा रहे हैं। जैसलमेर में बिजली के साथ ही पानी की कमी से किसान और पशुपालक परेशान हैं। खासकर ऊंटों को पालने वालों को सबसे ज्यादा दिक्कत हो रही है। पशुओं के पीने के लिए बनाई गई पानी की खेली में लंबे समय से पानी नहीं है। विभाग को बार बार कहने के बाद भी बेहद कम पानी दिया जा रहा है। इससे इलाके के सैकड़ों ऊंटों को कई कई दिन तक बिना पानी के रहना पड़ रहा है। सावता गांव के पर्यावरण प्रेमी सुमेर सिंह ने बताया कि रेगिस्तान का जहाज कहे जाने वाले राज्य पशु ऊंट धीरे धीरे विलुप्त हो रहे हैं। राज्य सरकार इनके संरक्षण के लिए भले ही बड़े बड़े दावे कर रही हो, लेकिन धरातल पर इनकी सुध लेना तो दूर, इन्हें पानी पिलाने में भी नाकाम साबित हो रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम पहुंचे। ये कार्यक्रम राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश सहित पूरे आदिवासी समाज और क्षेत्र के लिए महत्वपूर्ण माना जा रहा है। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी सहित अन्य बीजेपी नेताओं ने अपने भाषण से ये साफ मैसेज दिया कि आजादी की लड़ाई में अपने प्राण न्यौछावर करने वाले कई क्रांतिकारियों को इतिहास में जगह और सम्मान नहीं दिया गया, मगर अब बीजेपी ऐसे महान लोगों को महत्व देने जा रही है। इस कार्यक्रम से पीएम मोदी ने चार राज्य राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के आदिवासियों को साधने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि चारों राज्यों को मिलकर एक रोड मैप तैयार करना चाहिए जिससे इस जगह का विकास हो सके। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।